नमस्कार साथियों, मैं आशा मेहरा News5 Bharat में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आपने कल का वीडियो देखा है और उस वीडियो देखने के बाद बहुत सारे कैंडिडेट्स का मुझे मैसेज भी आया, फ़ोन कॉल्स भी आया, ये पूछते हुए उनको पीएमओ ADDRESS चाहिए ताकि वो भी अपना पत्र, अपना पत्र लिखकर एक गुहार लगाए। अच्छी बात है, जब जागो सवेरा। आप मेरे जो ADDRESS आपको चाहिए वो ADDRESS मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है और जो स्क्रीन के ऊपर आपको उसका ADDRESS भी मिल जाएगा। वो ADDRESS आप लिख लीजिए, नोट कर लीजिए और सारा जन उस ADDRESS पे ज़रूर लेटर भेजिए और मुझे या तो कमेंट बॉक्स में या व्हाट्सएप में या मुझे कॉल करके ज़रूर बताइए कि आपने भेजा है। पचपन हजार खत वहाँ पहुँचना बहुत ज़रूरी है, याद रखिए पचपन हजार खत पहुँचना बहुत ज़रूरी है। ये मेरी ज़िंदगी का सवाल नहीं है, ये आप लोगों की ज़िंदगी का सवाल है। तो जाग जाओ, थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, थोड़ा सा दर्द सहन करना पड़ेगा, थोड़ा सा तकलीफ उठाना पड़ेगा, जब जाके आपको कुछ फल मिलता है। और अगर आप कुछ मेहनत ही नहीं करोगे और फल का उम्मीद रखोगे तो ये कैसा होगा। तो समय कम है हमारे पास, काम बहुत ज़्यादा है, तकलीफ़ें बहुत आने वाली है अभी, उसके सहन करने का ताकत रखना चाहिए सब लोगों को और सब लोग एकजुट होके लेटर भेजना है। भूल मत जाइए, सबसे पहला काम लेटर भेजना है पीएमओ ऑफिस, फिर बाकी का काम। ये हो गया, आपको ADDRESS सब मिल जाएगी, तो चेक कर लीजिए, नोट कर लीजिए और भेज दीजिए। आज जो मेरे पास वीडियो आया है, ये वीडियो मैं सुनकर थोड़ा सा क्या कहूँ परेशान हो गई हूँ, क्योंकि देखिए पूरा लॉकडाउन में मैं अनगिनत कैंडिडेट से बात की हूँ, अनगिनत कैंडिडेट्स की आवाज़ सुनी हूँ। मेरी पूरी कोशिश है इन सारे कैंडिडेट्स की आवाज़ सरकार तक पहुँचाने का, जो मैं नित्य कर रही हूँ।
एक मैंने एक नियम पाल के रखी है कि भैया मुझे रोज़ SSC GD स्टूडेंट्स की आवाज़ सरकार तक पहुंचाना है और मेरी पूरी कोशिश है कि उनकी आवाज़ पहुंचाने का। अब बहुत सारी प्रॉब्लम्स इन, इन लोग ने गुजर कर यहाँ तक पहुँचे हैं। किसी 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 के फादर का डेथ हो गया है और वो दो ड्यूटी शिफ्ट कर रहे हैं। बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं। अब लड़कियाँ जात है तो लड़कियाँ कह रहे कि मैं, हमारे पेरेंट्स कह रहे कि हम, हमें शादी कर दो। एक तरफ वो भी बोलते कि सरकार बोल रही है बेटी पढ़ाओ, बेटी बचाओ, बेटी बचाओ या बेटी पढ़ाओ, जो भी है करने के लिए कहते हैं, लेकिन सरकार उनके तरफ नज़रअंदाज कर रहे हैं। चलिए आज की जो वीडियो है उसके बारे में आपको ज़रा बता दूं। ये वीडियो है गढ़चिरौली महाराष्ट्र से। ये जो वीडियो है मैं जैसे सुने, बात भी की हूँ इस कैंडिडेट से, जैसे उसने कहा मैं मैं सोच में पड़ गई कि वहाँ तीन तीन सरकार है, शिवसेना, एनसीपी, कांग्रेस, क्या कर रही है अपने जनता के बारे में? बस सिर्फ इलेक्शन आते समय जनता हमारा, मतलब वोट बैंक हमारा, इलेक्शन खत्म, बाढ़ में जाए जनता, मतलब ये कहते हैं ना अपना काम बनता बाढ़ में जाए जनता। क्या सुरक्षित कर रहे हैं वहां पर जनता के लिए? कितना सुरक्षित है जनता वहां का? जैसे गढ़चिरौली के इलाका है, बहुत सारे जो नक्सलेट एरिया, गोंडिया है, बहुत सारी जगह है महाराष्ट्र में जो नक्सली प्रभावित क्षेत्र है, वहाँ का सरकार कब जागेगी, कब उनको सुरक्षा देगी? वहाँ का राज्य मुख्य राज्य गृह मंत्री क्या कर रहे हैं? क्या इनकी आवाज़ पता नहीं है? गुहार लगा रहे सब जगह पर, इनको पता नहीं है कि इनका साथ खड़ा रहना चाहिए, इनको मदद दे करना चाहिए, इनको नौकरी दिलाना चाहिए। सरकार से कह के आप राज्य गृह मंत्री हो, हर स्टेट में एक राज्य गृह मंत्री है। मैं रिक्वेस्ट कर रही हूँ सारे कैंडिडेट्स को कि हर स्टेट का राज्य गृह मंत्री और सीएम को ज़रूर पत्र लिखिए ताकि उनकी भी आवाज़ वहाँ तक पहुँचना चाहिए। नहीं तो उनको कह दीजिए इस्तीफा दे दीजिए, कोई ज़रूरत नहीं है ऐसे राज्य गृह मंत्री का। हमारा देश में गृह मंत्री बैठे हैं, बहुत बढ़िया है, वो इनकी आवाज़ सुन रहे हैं और मेरे हिसाब से वो न्याय भी करेंगे इनके साथ।
आप इस वीडियो को सुनिए, आपके रोंगटे ना खड़े हुए, मेरे बातों बातों में मेरे तो रोंगटे खड़े हो गए, तो आप सोचिए क्या हो रहा है। चलिए हम डायरेक्टली वीडियो देखते हैं, आपको पता चलेगा उसके बारे में। मैं माननीय गृह मंत्री से रिक्वेस्ट कर रही हूँ और हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर को भी रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि आप प्लीज़ इनका आवाज़ सुनिए। 2018 का कैंडिडेट्स है जो रिटन टेस्ट पास है, फिजिकल टेस्ट पास है, मेडिकल फिट कैंडिडेट्स है, आप इनको ज्वाइनिंग लेटर दीजिए ताकि ये देश का सेवा करें, सुरक्षित महसूस करें, आपके छत्र छाया में सुरक्षित महसूस करें और हम भी सुरक्षित रहे और हमारा भारतीय देश का नागरिक भी सुरक्षित रहे।